हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, हमने 11th क्लास के लिए कॉम्प्लेक्स नंबर में हम लोगों ने पढ़ा था क्या भाई कि कॉम्प्लेक्स नंबर में पोलर फॉर्म को कैसे सॉल्व करते हैं और उस पोलर फॉर्म से हम लोग कैसे आर्ग्यूमेंट निकालते हैं और कैसे हम लोग भाई क्या निकालते हैं, मॉडुलस निकालते हैं। तो ये सारी कंडीशन हम लोगों ने सीखी थी और आज हम कुछ नए क्वेश्चंस करेंगे इसके, ताकि हमें ये टॉपिक और भी अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक है, तो चलिए जरा एनसीईआरटी ओपन कर लेते हैं। हाँ जी बच्चों, तो बच्चों अब ये देखो, मैंने आपको एग्जाम्पल नंबर आठ करने के लिए बोला था और 5.2 के क्वेश्चंस करने के लिए बोले थे मैंने, और आज हम जैसे इस टाइप के क्वेश्चन करते हैं कुछ, जैसे एग्जाम्पल नंबर 12 कराता हूं मैं आपको। ठीक है, अब आपसे बोला गया three minus two iota, two plus three iota upon one plus two iota और टू माइनस आयोटा। कह रहा है इसका कॉन्जुगेट निकालो। इसका क्या निकालो बच्चों, कॉन्जुगेट निकालो। तो इस टाइप के क्वेश्चन कोई बहुत बड़े क्वेश्चन नहीं होते, कॉन्जुगेट निकालना बहुत आसान होता है। इसकी मल्टीप्लाई इससे करोगे सिक्स आएगा, फिर इसकी मल्टीप्लाई इससे करोगे थ्री थ्री जा नाइन आयोटा आएगा, फिर इसकी मल्टीप्लाई इससे करोगे माइनस का फोर आयोटा, और फिर इसकी मल्टीप्लाई से माइनस का सिक्स आयोटा स्क्वायर अपॉन, फिर ये वन किससे मल्टीप्लाई टू, वन किससे मल्टीप्लाई माइनस का आयोटा, टू किससे मल्टीप्लाई प्लस का फोर आयोटा, और टू किससे मल्टीप्लाई माइनस का टू आयोटा स्क्वायर। ठीक है, अच्छा चलिए अब आयोटा वाले को आयोटा के साथ, बिना आयोटा वाले को आयोटा के साथ। नौ में से चार गए पांच आयोटा, छह आयोटा स्क्वायर मतलब माइनस वन। हाँ जी, टू फोर में से वन गया थ्री आयोटा, और ये टू आयोटा स्क्वायर मतलब माइनस वन। हाँ जी, तो six minus minus plus six plus five iota, और ये कितना हो गया two plus three iota minus minus plus two, तो कितना हो गया सिक्स और सिक्स ट्वेल्व प्लस फाइव आयोटा, और two plus two four plus three iota. अब आपको पता ही है कि आयोटा एक रूट फॉर्म होता है, तो ऐसी सिचुएशन में हम लोग रैशनलाइज करते हैं, four minus three iota, four minus three iota. ठीक है, तो कीजिए रैशनलाइज। रैशनलाइज का मतलब है कि इसकी मल्टीप्लाई इस पूरे से, ठीक है, करेंगे तो ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, फाइव फोर जा ट्वेंटी आयोटा, और इसको इससे करेंगे माइनस का फिफ्टीन आयोटा स्क्वायर, और ये ए प्लस बी करके A square minus B square बन जाएगा, और बनेगा फोर्टी एट, छत्तीस में से बीस गए माइनस का सोलह आयोटा माइनस पंद्रह आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, चार का स्क्वायर सोलह माइनस तीन का स्क्वायर नौ, आयोटा का square. Forty eight minus minus plus का पंद्रह माइनस सोलह आयोटा, ठीक है, सोलह माइनस नौ आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, अड़तालीस और पंद्रह कितने हो गए बच्चों, इकसठ हो गए, सॉरी इकसठ बोल रहा हूँ, चौंसठ हो गए, माइनस सोलह आयोटा, और ये कितना हो गया, सोलह माइनस माइनस प्लस नौ, तो चौंसठ माइनस सोलह आयोटा और ये बटे में पच्चीस। अब एक बार पच्चीस इसके नीचे और एक बार पच्चीस इसके नीचे, ठीक है। और ये कौन था, कॉम्प्लेक्स नंबर था, ये कौन था, कॉम्प्लेक्स नंबर थे ये सारे, मतलब कौन थे ये, कॉम्प्लेक्स नंबर। लेट कर लेंगे यहाँ पे जेड के बराबर, ठीक है। अब हमें इसका क्या निकालना है, कॉन्जुगेट, और कॉन्जुगेट क्या होता है, इसके ऊपर बार, इसके ऊपर बार। और बच्चों जैसे ही कॉन्जुगेट हटाओगे आपको अच्छे से पता है कि यहाँ पे क्या लग जाएगा, प्लस लग जाएगा। क्या लग जाएगा, प्लस। करो जल्दी फटाफट। तो इस टाइप के बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हैं ये, आप नोट कीजिए इसको, ठीक है। चलिए ये नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है। एग्जाम्पल सामने आ गया तो इसलिए मैंने करवा दिया ये, ठीक है। अच्छा अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों। अब देखो जैसे ये क्वेश्चन देखो, एग्जाम्पल थर्टीन का फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है one plus iota upon one minus iota, कह रहा है इसका मॉडुलस निकालो और आर्ग्यूमेंट निकालो। इसका क्या निकालना है हमें, मॉडुलस निकालना है और आर्ग्यूमेंट निकालना है। तो आपको पता ही है यार कि मॉडुलस हो चाहे आर्ग्यूमेंट हो, आपको पोलर फॉर्म में जाना ही पड़ेगा, ठीक है। जब आर्ग्यूमेंट वाली बात आती है तो, तो आपको पता ही है जेड बराबर हमारे पास ये है, हम इसे लेट करके चलेंगे, ठीक है। अब इसका रैशनलाइज कर दो क्योंकि आयोटा आ रहा है ना नीचे, करो तो ये वन प्लस में आयोटा का होल स्क्वायर बन जाएगा और नीचे a minus b a plus b, तो a square minus b square, a plus b का होल स्क्वायर वन का स्क्वायर प्लस आयोटा का square plus two a b upon में वन का स्क्वायर वन, आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, वन का स्क्वायर वन, आयोटा का square minus one plus two iota upon one plus one, तो ये क्या हो जाएगा one minus one plus two iota upon two, तो वन से वन कैंसिल आउट, तो two iota upon two, two से टू कैंसिल हो गया आयोटा, तो जेड कितना आ गया बच्चों, आयोटा। और स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे लिखेंगे, जीरो प्लस में वन आयोटा, कैसे लिखेंगे, जीरो प्लस में वन आयोटा। अब आपसे बोला गया है आर्ग्यूमेंट निकालो, मॉडुलस निकालो, ठीक है जी। अरे मॉडुलस तो हम बड़े आराम से निकाल लेंगे, मॉडुलस तो हम बड़े आराम से निकाल लेंगे, यानी कि r under root a square plus b square. तो ए कितना है? जीरो, और बी कितना है? वन, तो जीरो प्लस वन वन और ये वन, तो मॉडुलस की वैल्यू कितनी आ गई? वन। मॉडुलस की वैल्यू कितनी आ गई? वन। अब क्या निकालना? Argument. Now, now the polar form of complex number is z बराबर r cos theta plus iota sin theta. सही बात है, बाय कंपेयरिंग, ठीक है, इसकी कंपेयरिंग करोगे ना, फर्स्ट की कंपेयरिंग सेकंड से, by comparing first and second, तो हम क्या देखेंगे कि भाई r cos theta किसके बराबर है? जीरो के, और r sin theta किसके बराबर है? वन के। हाँ जी, ये कितना है? r कितना है? वन, तो cos theta into one बराबर जीरो, तो cos theta फिर भी जीरो के बराबर रहेगा। वन इंटू साइन थीटा बराबर वन, तब भी किसके बराबर रहेगा? वन के। हाँ भाई, cos theta जीरो कितने पे होता है? नाइन्टी पे। cos theta जीरो कितने पे होता है? नाइन्टी पे, यानी कि cos पाई बाय टू। और sin theta भी कितने पे होता है? sin पाई बाय टू। अब चेक करना है क्वाड्रेंट कौन सा है, तो दोनों ही प्लस है, फर्स्ट क्वाड्रेंट है, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो एंगल होता है वैसा का वैसा ही रहता है, तो इसका मतलब आर्ग्यूमेंट यानी कि तुम्हारा कितना आ गया थीटा? पाई बाय टू। कितना आ गया? पाई बाय टू। ठीक है, तो सॉल्व करो इसको बच्चों, फटाफट नोट कर लीजिए इसको, नोट कीजिए इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। फिर इसी का सेकंड पार्ट है, आप इजीली कर सकते हैं। एक ये क्वेश्चन करवाता हूं आपको मैं, मिसलेनियस के क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का फर्स्ट पार्ट, ये निकाल लो बच्चों। मिसलेनियस का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का फर्स्ट पार्ट, इसका सेकंड पार्ट अब आप कर सकते हो इजीली। ठीक है, मिटा दूं? चलो हम्म। हाँ जी, मिसलेनियस का, मिसलेनियस का फिफ्थ का फर्स्ट पार्ट वन प्लस में seven iota upon two minus iota का स्क्वायर, ठीक है। कह रहा पोलर फॉर्म में कन्वर्ट कीजिए, पोलर फॉर्म में कन्वर्ट कीजिए, ठीक है जी, कर देंगे। लेकिन एक बात याद रखना पहले आप, क्या बात याद रखनी है, लेट करना है पहले इसको जेड के बराबर है, वो तो हम करेंगे ही, लेकिन एक बात का ध्यान रखना कि a plus A minus B का होल स्क्वायर यहां पर आपको दिया हुआ है ये, तो पहले आप इसको ओपन कीजिए, पहले आप इसको क्या कीजिए, ओपन, ठीक है। तो ओपन करेंगे तो A square plus B square minus two A B, one plus seven iota, दो का स्क्वायर चार, आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, और ये माइनस माइनस दो दूनी चार iota, one plus seven iota और चार में से एक गया तीन माइनस चार आयोटा। अब समझ में आई बात। अब यहां पर आप करेंगे रैशनलाइज, तीन प्लस में चार आयोटा अपॉन तीन प्लस में चार आयोटा, जेड बराबर वन प्लस में सेवन आयोटा, थ्री प्लस में four iota, A minus B A plus B, A का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, मल्टीप्लाई कीजिए, वन की मल्टीप्लाई थ्री से तो क्या बन जाएगा थ्री, वन की मल्टीप्लाई फोर से फोर आयोटा, सेवन की मल्टीप्लाई थ्री से इक्कीस आयोटा, सात की मल्टीप्लाई चार से अट्ठाईस आयोटा का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह आयोटा स्क्वायर। अब क्या बनेगा बच्चों, थ्री प्लस इक्कीस और चार पच्चीस आयोटा, और ये अट्ठाईस आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, फिर ये नौ माइनस सोलह आयोटा का स्क्वायर माइनस वन जेड, तीन माइनस अट्ठाईस प्लस पच्चीस आयोटा अपॉन नौ माइनस माइनस प्लस सोलह, तो जेड बराबर ही आ जाएगा माइनस का पच्चीस प्लस का पच्चीस आयोटा अपॉन सोलह और नौ पच्चीस। तो देखो बच्चों ऊपर से पच्चीस कॉमन आएगा तो minus one plus iota upon पच्चीस, पच्चीस से पच्चीस कट गया, जेड की वैल्यू आ गई माइनस वन प्लस आयोटा। अब मुझे नहीं लगता कि कोई भी बच्चा इसमें पोलर फॉर्म निकालने में दिक्कत करेगा।
हर किसी बच्चे को पता है अब क्या करना है। आपके पास स्टैंडर्ड फॉर्म आ चुकी है, स्टैंडर्ड फॉर्म को आप क्या करेंगे, पोलर फॉर्म में लेट करेंगे, कंपेयर करेंगे, मॉडुलस निकालेंगे, आर्ग्यूमेंट निकालेंगे, और आर्ग्यूमेंट के लिए हम चेक करेंगे क्वाड्रेंट कौन सा है। तो क्वाड्रेंट है माइनस प्लस, मतलब कि सेकंड, और सेकंड क्वाड्रेंट में हमेशा एंगल क्या होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में एंगल होता है पाई माइनस थीटा, यानी जो भी एंगल होगा उसे पाई में से माइनस करना होगा। समझ में आ गई बात? ठीक है, या कर दूं? चलो कर देते हैं। Let the polar form, polar form of complex number, तो क्या है, z बराबर r cos theta plus iota sine theta. ठीक है, तो भाई देखो है ना, अब ये इसको फर्स्ट मानोगे, इसको सेकंड मानोगे, लिखोगे by comparing, by comparing r cos theta बराबर माइनस वन और आर साइन थीटा बराबर बराबर वन। ठीक है, अब क्या करेंगे भाई, अब करेंगे हम, ये हो गया, ठीक है, अब कीजिए क्या भाई, now modulus of complex number, modulus of complex number r is equal to under root a square plus b square. A कितना है, माइनस वन का स्क्वायर, b कितना है, वन का स्क्वायर, अंडर रूट वन का वन, इसका वन, अंडर रूट टू, तो r यानी मॉडुलस कितना आ गया, रूट टू। नाउ हाँ जी, अब क्या करना है, इसमें पुट करना है, इसे थर्ड मान लेना, इसे फोर्थ मान लेना। Put r in equation third and fourth, ठीक है जी, थर्ड एंड फोर्थ, ठीक है, एक मिनट बच्चों, हाँ जी, अभी देखो आर पुट करेंगे, आर कॉस थीटा बराबर minus one, r sine theta बराबर वन, तो आर कितना है, रूट टू कॉस थीटा बराबर माइनस वन, रूट टू नीचे चला जाएगा, minus one by root two, इस तरह रूट टू साइन थीटा बराबर वन, साइन थीटा आ जाएगा वन अपॉन रूट टू। तो भाई ये होता है कॉस थीटा माइनस ये होता है कॉस पाई बाय फोर, और ये होता है sine theta is equal to sine pi by four. ठीक है, अब पता ही अंदर चला जाएगा माइनस इसमें, क्योंकि हमें क्वाड्रेंट से मतलब नहीं होता है, सॉरी हमें माइनस प्लस से मतलब नहीं होता, हमें क्वाड्रेंट से मतलब होता है। तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये भाई कौन सा क्वाड्रेंट है, सेकंड। हम कहेंगे the angle, the angle of complex number sorry angle नहीं, the argument, the argument of complex number lies in second quadrant, second quadrant. अब भाई सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करेगा तो थीटा क्या होगा, पाई माइनस थीटा, तो यानी पाई और ये कितना pi by four, minus plus नहीं देखेंगे तो माइनस कर देंगे, थ्री पाई बाय फोर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, three pi by four. Argument आ गया। अब क्या लिखना है आपको, पोलर फॉर्म। तो पोलर फॉर्म के लिए कहां पुट कर देंगे, यहां पुट कर देंगे R root two, three pi by four, three pi by four. ठीक है, कीजिए जल्दी इसको, जल्दी नोट कीजिए इसको, करो इसे जल्दी नोट करो। ठीक है बच्चों, ये नोट कर लिया होगा आप लोगों ने, और जैसा कि देखा आपने कि बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब इसी का सेकंड पार्ट आपको घर से सॉल्व करना है खुद, ठीक है, और जो डाउट आए बताते चलो। चलिए अब कुछ और क्वेश्चंस देखते हैं। हाँ जी बच्चों, अब मैं थोड़े स्पेशल टाइप के क्वेश्चन लूंगा, जैसे कि सबसे पहले मैं ले रहा हूं आपके लिए question number, example number 14, example number 14, और फिर इसी टाइप के सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे। कह रहा है if x plus y iota is equal to a plus b iota upon a minus b iota, तो कह रहा प्रूफ करो कि x square plus y square बराबर होता है वन के, ये प्रूव करना है। तो कौन सा भाई, बहुत भयंकर क्वेश्चन है ये, तो नकली सा क्वेश्चन है बिल्कुल। ठीक है जी, करते हैं नाउ। भाई आपको ये पता है कि हमें ये चीज दी गई है, सही बात है, हमें ये पता है कि हमें ये चीज दी गई है, ये तो गिवन है। लेकिन बच्चों मुझे यहां पे क्या चाहिए, X square plus Y square. देख रहे हो यहां पे मुझे क्या चाहिए, X square plus Y square. बच्चों एक बात याद रखना, इस आयोटा के केस में याद रखना हमेशा कि अगर X square plus Y square दिया हुआ है ना, तो वो जरूर A square minus B square बन रहा होगा। आप कहोगे कैसी गलत बातें कर रहे हो सर आप, जब A square plus B square दिया हुआ है आपको तो वो माइनस कैसे हो सकता है? अरे भाई माइनस इस तरीके से हो सकता है कि जरूर ये X square minus Y iota का होल स्क्वायर होगा। तो देखो X square minus Y square iota square, और आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन, अपने आप प्लस का हो जाएगा। तो अब हमें चेक करना है कि क्या वाई के साथ आयोटा है, हाँ जी है। तो अब हम क्या करेंगे, बस यहां पे किसी तरीके से माइनस ले आएंगे, और हमें पता है कि भाई हम जबरदस्ती माइनस कैसे ला सकते हैं। तो इसका स्टाइल क्या है भाई, है by conjugating getting the given term, given complex number. मेरी बात समझ में आ रही है आपको? आप इसका कॉम्प्लेक्स नंबर का क्या कर दो, कॉन्जुगेट कर दो, तो ये बन जाएगा x minus y iota, a minus b iota. और जब ऊपर का चेंज करोगे तो नीचे का भी चेंज करोगे। अच्छा अब क्या करना है, अब आपके लिए ये फर्स्ट है, ये आपके लिए सेकंड है। अब क्या करना है, दोनों के मल्टीपल कर दो, दोनों का क्या कर दो, मल्टीपल कर दो बच्चों। मल्टीपल करोगे तो बनेगा x plus y iota, x minus y iota. इसका मल्टीपल करो बच्चों, a plus b iota, a minus b iota multiply by a minus b iota, a plus b iota. अब मुझे कुछ भी आपको बताने की जरूरत नहीं है, ये इस पूरे से कैंसिल, ये इस पूरे से कैंसिल, ठीक है। और ये a minus a plus b, a minus b, तो a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, और ये कट के क्या बन गया, one, x square minus y square iota square. और आप जानते हैं x square minus y square iota square क्या होता है, माइनस वन। लीजिए आंसर आपके सामने, हैंस प्रूव्ड। करो करो बच्चों। तो इस तरीके से ये बहुत ही सरल क्वेश्चनों में से एक है, ठीक है, और दो तीन नंबर में आता है, कर देना आराम से। चलिए इसके बाद एक क्वेश्चन और करते हैं।
इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन करवाता हूं कौन सा, हम्म चलो अच्छा ये देखते हैं अब, ठीक है। चलो इसको तो नोट कर लिया होगा आपने। देखो फोर्थ क्वेश्चन है मिसलेनियस का, x माइनस वाई आयोटा बराबर under root a minus b iota upon c minus d iota, और कह रहा प्रूव करो x square plus y square का होल स्क्वायर बराबर a square plus b square upon c square plus d square. ठीक है जी, कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ये प्रूव करना है हमें। तो आपको फिर से वही बात पता है, फिर से मुझे प्लस चाहिए, यहाँ पे भी प्लस चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, कॉन्जुगेट, कॉन्जुगेटिंग बोथ साइड्स। तो क्या बन जाएगा, x माइनस वाई आयोटा का conjugate under root a minus b iota upon c minus d iota का conjugate x plus y iota under root a plus b iota upon c plus d iota. ये फर्स्ट है आपके लिए, ये सेकंड है आपके लिए। एक मेथड और है, उस चाहो तो उससे भी कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो क्या करेंगे, फर्स्ट और सेकंड की मल्टीप्लाई कर देंगे, तो बन जाएगा x minus y iota x plus y iota. हाँ जी, अंडर रूट के अंदर ही माइनस वाली पार्टी और प्लस वाली पार्टी आपस में मल्टीप्लाई कर जाएंगी, तो ये बनेगा x square y square iota square, ये बनेगा a square minus b square iota square, ये बनेगा c square minus d square iota square, ठीक है। तो देखो ये क्या बन जाएगा, x square minus y square minus one, और ये क्या बनेगा? A square minus B square minus one, ये बनेगा C square minus D square minus one, और फिर क्या बन जाएगा ये? ये बन जाएगा X square plus Y square, फिर बन जाएगा under root A square plus B square, और ये C square plus D square, और रूट बच्चों उठ के इस तरफ आएगा तो बन जाएगा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का होल स्क्वायर, और यहां बनेगा A square plus B square plus C square plus D square, hence proved. ठीक है, करो करो इसे, है ना आसान? बस कुछ नहीं किया, इस रूट को उठ-, उठा के इस तरफ ले आए, या ये भी नहीं समझ में आया तो कर सकते हो squaring both side. Squaring both side करोगे तो इस पे स्क्वायर आ जाएगा, इस पे रूट कट जाएगा। करो फिर इसी टाइप का एक क्वेश्चन और है, वो भी कराता हूं, वो थोड़ा सा अलग है इससे। ठीक है, करो आप लोग। क्वेश्चन नंबर 11 और एक क्वेश्चन नंबर 16। 11 आपको खुद करना है, 16 मैं कराऊंगा। चलिए 16 करते हैं, 16 करते हैं इसके बाद। ब्लैक। हम्म, ठीक है बच्चों, देखो 11th आपको करना है और आज का लास्ट क्वेश्चन 16th क्वेश्चन देख लीजिए। X प्लस वाई आयोटा का होल क्यूब बराबर u प्लस वी आयोटा, और सो that proof करना है यहाँ पे हमें u अपॉन में x प्लस v अपॉन में y four x square minus y square.
ठीक है, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है बच्चों, तो इसलिए थोड़ा सा अलग है, इसलिए हमें देखना पड़ेगा ये। चलो देखते हैं इसको क्या करना है हमें। भाई u अपॉन में x चाहिए, ठीक है जी, कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। पहले इसे ओपन करेंगे, a प्लस बी का whole cube, a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square बराबर u प्लस में v आयोटा। ठीक है, x cube y cube iota cube three x square y iota three x y का स्क्वायर आयोटा का स्क्वायर u प्लस में v iota. X cube y cube iota cube होता है minus iota, three x square y iota three x y square iota square होता है माइनस का वन। अब ये बन गया x cube minus y cube iota plus three x square y iota plus minus minus three x y square बराबर u प्लस वी आयोटा। ठीक है, अब क्या करना है भाई, बिना आयोटा वाली टर्म को एक साथ रख लो और आयोटा वाली टर्म को एक साथ रख लो। Three x square y minus का वाई क्यूब आयोटा बराबर u प्लस वी आयोटा। ठीक है, इस तरीके से बाय कंपेयरिंग, अब कंपेयर करेंगे, कंपेयर करेंगे किसको किससे कंपेयर करेंगे भाई, कंपेयर करेंगे इसको, ठीक है, कंपेयर करेंगे इसको, मतलब इस वाले को, यानी बिना आयोटा वाले को बिना आयोटा वाले से और इसको आयोटा वाले को आयोटा वाले से। X cube minus three x square u three x square y minus y cube बराबर वी। क्यों, आयोटा से आयोटा तो कैंसिल हो गया। अच्छा, इसमें से कॉमन क्या आ रहा है, x, अंदर क्या बचा, x square minus three y square बराबर यू। मुझे वैल्यू किसकी चाहिए, u अपॉन में x की, तो ये x इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके डिवाइड करेगा, तो लो जी u अपॉन में x, equation first. Same condition यहां, y कॉमन आ रहा है, three x square minus y square बराबर v। फिर यहाँ पे मुझे v अपॉन y चाहिए, तो three x square minus y square v upon में y, इक्वेशन नंबर सेकंड। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, मुझे करना है u अपॉन x और v अपॉन y को ऐड। मुझे क्या करना है, मुझे करना है u अपॉन x और v अपॉन y को ऐड करना है। तो बस बस हो गया काम खत्म। फर्स्ट को सेकंड से ऐड करना है, तो u upon x v upon y को ऐड करेंगे। U upon x की वैल्यू कितनी है, x square minus three y square. V upon y की वैल्यू कितनी है, three x square minus y square. Add कर दो, तीन और एक चार एक्स स्क्वायर, तीन और एक चार वाई स्क्वायर, चार कॉमन ले लो, x square minus y square. देखो प्रूफ हो गया, यही प्रूफ करना था, u upon x v upon y। ठीक है, तो बच्चों इस तरीके से हम लोगों ने अपने सारे क्वेश्चंस खत्म कर लिए इस टाइप के। क्वेश्चन नंबर 11 आपको करना है। मैं देखना चाहूंगा कि कौन बच्चा उसमें अच्छे से उसको टैकल कर सकता है, और नहीं होगा तो नेक्स्ट क्लास में तो उसको मैं करवाऊंगा ही करवाऊंगा। लेकिन आप सबसे पहले अब ये नोट कीजिए, सारे क्वेश्चन इस टाइप के करवा चुका हूं मैं, ठीक है, और एम एल अग्रवाल से भी आप ट्राई करना शुरू कीजिए। चलिए, तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, बाय।